जय हिंद, नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। जैसा कि आपको पता है कि suchana sahayak की जो परीक्षा है वो 21 जनवरी को होनी है। उससे पहले भी आपने देखा होगा कि वो जुलाई में हो रही थी, उसके बाद में सितंबर exam date दी गई और सितंबर के अंदर एन मौके पर exam date है वो शेड्यूल के तहत 21 जनवरी कर दिया था। लेकिन अभी सरकार भी चेंज हो गई है। साथ ही साथ आपने कल नोटिस देखा होगा कि जो बोर्ड आयोग और उनके अध्यक्षों को हटाया जा रहा है, लेकिन उस नियम के तहत कर्मचारी चयन बोर्ड के अध्यक्ष का नाम तो नहीं आता है क्योंकि उस तरीके से नहीं हटाया जा सकता, लेकिन सरकार चाहे तो उनको चेंज कर सकती है। और आपने न्यूज़पेपर की एक कटिंग भी देखी होगी, उसमें आलोक राज जी ने बोला भी है कि भाई सरकार से मिलने का समय मांगा है और अगर सरकार कोई आदेश देती है इस प्रकार से तो उनको हटाया भी जा सकता है। लेकिन कल वाले नोटिस के नियम के हिसाब से नहीं हटाया जा सकता, दूसरे नियम से, जिसमें आपको नीचे उसमें लिखा भी देखा होगा कि किसी भी कारणवश किसी नियम से अगर उनको नहीं हटाया जा सकता तो उनके सारी जो डॉक्यूमेंट है वो मुख्यमंत्री या सचिवालय में भेजे जाए, इस प्रकार से भी लिखा हुआ है, तो हटाया भी जा सकता है। अब बात यह आती है, देखो suchana sahayak की परीक्षा टाइम पे होगी या नहीं होगी, क्योंकि आप सब लोगों ने बहुत अच्छे तरीके से तैयारी की है और मेरे ख्याल से suchana sahayak के साथ जितना खिलवाड़ किया गया उतना किसी भर्ती के साथ नहीं किया गया। बार बार exam date दी जा रही है और बार बार आगे खिसकाई जा रही है। हर तरीके के ये मान लो कि जो भी suchana sahayak की तैयारी करा उसको ये समझ नहीं आ रहा कि कब तक ये परीक्षा हो सकती है। तो जिसने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो एक बार के लिए चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि आपको महत्वपूर्ण और ऑथेंटिक न्यूज़ है वो अपने चैनल पर मिलती रहेगी। आज इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं कि suchana sahayak आगे खिसक सकती है या नहीं खिसक सकती है या टाइम पे ही होगी, ये सारी चीज़ों पे हम चर्चा करेंगे। आप हमसे टेलीग्राम ग्रुप से भी जुड़ सकते हो, कमेंट सेक्शन में लिंक मिल जाएगा। तो देखो suchana sahayak परीक्षा की हम बात करें 21 जनवरी को है और 21 जनवरी को ही सीटेट की परीक्षा है वो आयोजित होनी है पूरे देश भर में। तो सीटेट की जो परीक्षा वो बड़ी रहती है suchana sahayak से, आपको भी पता होगा और आप देख भी रहे होंगे, इसमें शायद मेरे ख्याल से 30 लाख के लगभग अभ्यर्थी बैठेंगे और उसमें से राजस्थान के 3 से 4 लाख है। तो राजस्थान के 3 से 4 लाख स्टूडेंट है, तो उनमें आपको पता है कि suchana sahayak की जो अभ्यर्थी हैं उनमें ज़्यादातर लोगों ने बीएड कर रखा होता है या बीएसटीसी कर रखा होता है। अब बीएसटीसी कर रखा है जिसने या बीएड कर रखा है जिसने, उसने पीजीडीएससी भी, भी कर रखा है। तो ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट हो जाते हैं और इसमें लिखा भी है कि भी लगभग 10,000 के लगभग विद्यार्थी हैं। तो अब 21 जनवरी को ही सीटेट लगे और 21 को ही suchana sahayak लगे तो सीधी सी बात है एक परीक्षा का चुनाव करना पड़ेगा। तो जिन्होंने ये दोनों चीज़ें कर रखे उन दोनों को ये लॉस होना है। अब देखो बात ये आती है कि इनमें दो पक्ष होते हैं, एक ये कहेगा कि सर कैंसिल हो जाए और एक ये कहेगा कि सर कैंसिल नहीं हो, टाइम पे हो। तो बात ये होती है कि कोई भी जो परीक्षा होनी होती है वो अगर शेड्यूल के तहत हो, जो परीक्षा कैलेंडर उसके तहत हो ना, तो उसमें तैयारी करने वाले जो स्टूडेंट है उनको फायदा होता है और आराम से अच्छे से एक पॉजिटिव माहौल में होता है। और बार बार आगे खिसके जो इस बार हो रहा है ये तो बहुत अजीब वाली बात होगी। तो इसमें बात ये आती है कि जहाँ तक मेरा मानना है, क्योंकि परीक्षा तिथियाँ टकरा गई है और जो सेंटर की जो भर्ती है वो बड़ी भर्ती है और हमारे यहाँ पे क्या हुई है, सरकार चेंज हुई है, तो ये एक तरीके का बहाना भी मिल जाएगा। और जो आपको भी पता है कि जितनी भी भर्तियां होनी है, एक बार सरकार चेंज हुई है तो इनका रिव्यू भी होना है कि भाई कौन सी परीक्षाएं हैं वो कब करवानी है कब नहीं करवानी। और दूसरी बात, सबसे बड़ी बात है पेपर लीक। अब अगर ये मानो आप suchana sahayak की, बहुत सारे फैक्ट होते हैं। अब suchana sahayak अगर 21 जनवरी को होती है तो इसका मतलब पेपर तो छप गया है, अब पेपर छपा है, इसका मतलब वो किस राज्य में छपा है, पिछले वाले गवर्नमेंट के हिसाब से। और सारे जो कर्मचारी हैं, मतलब ये मान लो जो पेपर सेट करते हैं या जो पेपर आप मान सकते हो कि जहाँ से लीक हो सकता है, उनको तो पता ही है। फिर अगर हम माने कि पिछली गवर्नमेंट लीक करती थी, तो अब ये गवर्नमेंट सुनिश्चित करे कि भाई पहला ही पेपर हम करवाएं और पहला ही लीक हो जाए तो सरकार की भी फजती होती है। तो इस बेस में ये पेपर दोबारा छप सकता है, तो फिर आगे जा सकती है। दूसरी बात ये हो कि अगर आलोक राज जी को ये हटाना चाहें कि पर जो चेयरमैन है उनको चेंज करेंगे, तो चेंज करेंगे तो फिर निश्चित रूप से आगे चली जाएगी, क्योंकि चेंज करेंगे तो उसमें समय लगेगा। और आपको पता है कि आज 18 दिसंबर तो हो ही गई है, और अगर कोई परीक्षा होगी तो 18 दिसंबर, ये मान लो कि 21 को है तो 20 को मतलब एक महीना बचेगा, तो 25 तारीख तक, 25 दिसंबर तक या 26-27 दिसंबर तक कोई ना कोई नोटिस जरूर आएगा, अगर होगी तब तो, और नहीं आई, नहीं होगी परीक्षा तब वो आराम से आएगा। तो 5-7 दिन में ऐसा कोई न्यूज़ भी मिल जाएगा। तो अब बात हम करें उसके अलावा और क्या रह सकता है। अब आलोक राज जी हट जाएंगे तो नहीं होगी। उसके अलावा पेपर अगर पहले छप गया, क्योंकि 21 को अगर एग्जाम होनी है तो पेपर तो छपा ही है, सीधी सी बात है। और एक चीज़ और मैंने देखी थी कि जो बायोमेट्रिक और जो सीसीटीवी की सिक्योरिटी वगैरह का जो चल रहा था इनका कि भाई बायोमेट्रिक सत्यापन हम करेंगे परीक्षा केंद्र पे, उनके इन्होंने टेंडर निकाल रखे हैं कि भाई आगे जो भी नेक्स्ट परीक्षा होगी उसमें बायोमेट्रिक सत्यापन वगैरह का हम करवाएंगे। सीसीटीवी वगैरह की जो इनका जो सिक्योरिटी सिस्टम है उनको ये बहाल करने की पहले से प्रक्रिया इनकी थी, और ये बोल भी रहे हैं कि भाई अब आगे जो भी परीक्षा करवाई जाएगी उसमें ये चीज़ें हम लागू कर पाएँ। तो वो मैंने टेंडर भी इनका मैंने देखे था, उसमें जो टेंडर भर सकती है कंपनियां उनकी लास्ट डेट है 27 दिसंबर, मतलब 27 तक कंपनियां फॉर्म अप्लाई कर सकती है इस चीज़ के लिए भी। ये जो काम है वो हमारी कंपनी कर सकती है, इस प्रकार से कंपनियों का ये चूज करते हैं। तो उसमें ये इसके बाद में इनको टेंडर अलॉट होंगे कि भाई कौन सी कंपनी का हम चुनाव करेंगे, वो कंपनी का चुनाव होगा, फिर कंपनी है वो अपना सिस्टम लागू करेगी, तो उसमें भी टाइम लग सकता है, तो इस आधार पर भी आगे जा सकती है। तो suchana sahayak की जो परीक्षा है कुल मिला के ये आप मान सकते हो कि संभावनाएं हैं कि आगे खिसक सकती है, जो कि बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है, क्योंकि जुलाई में परीक्षा होनी थी, जुलाई में परीक्षा होने के बाद में सितंबर में निश्चित रूप से होनी थी, क्योंकि बहुत अच्छा खासा टाइम मिल गया था। क्योंकि सितंबर जो एग्जाम डेट मिली थी ना उसमें ऐसा था कि जिसने तैयारी शुरुआत में नहीं की थी जुलाई में परीक्षा होने के लिए, उसके बाद में सब लोग तैयारी के लग गए थे जुलाई से खिसकी तब, और सितंबर तक आते आते सब लोगों ने अच्छी तैयारी की थी जो जॉब पाना चाह रहे थे बहुत अच्छे स्तर पे, लेकिन वहां पे भी निराशा मिली, वहां पे भी आगे खिसका दी। अब बीच में आपको पता है कि शादियों का भी दौर था, थोड़ा सा सीजन सा था, त्यौहार भी आए और सब लोग तैयारी के तो लगे हुए थे और सबने मान रखा था कि भाई 21 जनवरी को कम से कम एग्जाम है वो होनी है। तो आप तैयारी, मैं तो इतना ही कहूँगा, देखो तैयारी तो आप करते रहो खुदा ना खास्ता, क्योंकि आप सब लोगों ने इतनी तैयारी किया और निराश होकर तैयारी नहीं छोड़नी है। और हम सब ये चाहेंगे कि भाई जो परीक्षा है वो कब हो, 21 जनवरी को। लेकिन मैं जो सिचुएशन जो बन रही है वो मैं आपको बताना एक बार के लिए चाह रहा था कि भाई suchana sahayak की जो परीक्षा है वो आगे खिसक सकती है, क्योंकि सीटेट परीक्षा है, दूसरी बात बोर्ड का जो चेयरमैन वगैरह वो चेंज हो सकता है, उस वजह से भी हो सकता है। साथ ही साथ जो नई सरकार बैठी है वो पेपर लीक से बचना चाह रही होगी, तो उस बेस में भी लेट किया जा सकता है।
तो ये सब सारी चीज़ें हैं। आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर देना, और आपके अगर कोई भी विचार हैं तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। और दूसरी बात एक ये है कि हम कभी नहीं चाहते, आपने हमेशा मेरे चैनल पे कोई भी अगर लगातार आप सब लोग जुड़े हो तो आपने देखा होगा कि हमारी तरफ से नेगेटिविटी कभी नहीं रहती, हम पॉजिटिव न्यूज़ पे रहते हैं। क्योंकि हाँ, suchana sahayak परीक्षा इतनी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो गई थी इक्कीस जनवरी को होना, क्योंकि एक साल से लगातार परीक्षा तिथियाँ चेंज हो रही है। लेकिन जो यह सरकारों की चीज़ें हैं, ऊपर तक राजनीति चलते इन चीज़ों में, इस वजह से ये परीक्षाएं आगे जा सकती हैं। तो ये मान के चलना कि परीक्षा तिथि आगे जाएगी और टाइम पे अगर परीक्षा हो इक्कीस जनवरी को तो इससे बड़ी खुशी की बात नहीं हो सकती। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।